दोस्तों 212 की PREJUDGING ख़त्म हो चुकी है और यहाँ पर वही हुआ जिस चीज़ का मुझे डर लग रहा था। शॉन क्लेरिडा ने बोला था कि मैं इस बार 186 पाउंड्स का आऊँगा और तीन से चार एलबीएस का मैं एक्स्ट्रा वेट लेकर के आऊँगा, लेकिन विश्वास रखो मैं एकदम श्रेडेड आऊँगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, वही तीन से चार एलबीएस उन पर भारी पड़ गए। और सही बताऊँ, शॉन क्लेरिडा ने यहाँ पर दरवाज़ा खोल दिया कियोन पियर्सन के लिए। कियोन उस दरवाजे में घुसे और ये दोनों एथलीट्स की आपस में लड़ाई होने लग गई टाइटल के लिए। तो होता ना कि डोर क्लोज कर देना, वो वाला सीन नहीं था इस बार। शॉन क्लेरिडा चाहते ना तो वो डोर क्लोज कर सकते थे अगर चार एल बी एस कम आते। यही चार एल बी एस उन पर भारी पड़ गए। मतलब उनके फ्रेम के लिए उनको अलाउ नहीं करता उनका फ्रेम कि वो इससे ज़्यादा मसल कैरी करे। क्लेरिडा आज तक सबसे ज़्यादा बेस्ट दिखे हैं लीजन स्पोर्ट्स में, जिसमें वो one seventy four L B S पे थे। 177 तक भी वो काफ़ी श्रेडेड और पील्ड दिखते हैं, लेकिन यहाँ पर उस किस्म से नहीं दिखाई दिया। हो सकता है आपको इन फोटोज़ में ऐसा लग रहा हो कि क्लेरिडा काफ़ी अच्छे हैं, सेपरेटेड लेग्स है, लेकिन जब इनकी इंडिविजुअल पोजिंग थी ना, पता लग रहा था कि इनकी बॉडी में वो फुलनेस तो है, लेकिन वो फाइबर्स ही नहीं दिख रहे। चेस्ट में फाइबर्स नहीं है, शोल्डर्स में वो एक फाइबर्स नहीं है उस तरीके से। ओवरऑल बॉडी में थोड़ी सी सॉफ्टनेस है, बॉडी ने पानी पकड़ रखा था और ना चेस्ट में फाइबर्स दिख रहे थे, ना लेग्स के अंदर वो सेपरेशन था। इवन दो क्लेरिडा की बॉडी बहुत ज़्यादा हार्ड है बाकी सब एथलीट से, लेकिन वो इस कॉन्टेस्ट को बहुत ही ईजिली वन साइडेड कर सकते थे अगर वो चार से पाँच एल बी एस कम आते। अब यहाँ पर बात ये हो रही है कि कियोन पियर्सन उनके साथ में आकर के खड़े हो जाते हैं इस वाले कॉन्टेस्ट में, और कियोन दिख रहे थे काफ़ी अच्छे। इनकी फिजिक वही कंपेरेबल लग रही थी बहुत ज़्यादा जो उन्होंने टेक्सास प्रो में दिखाई थी। ऑल्दो टेक्सास की फिजिक और भी ज़्यादा सुप्रीम थी, बट यहाँ पर भी कियोन एक अच्छी फिजिक लाने में मैनेज कर पा रहे हैं। कियोन की फिजिक में फुलनेस और राउंडनेस बहुत ज़्यादा थी as compare to Shaun. Shaun की बॉडी में जो सबसे ज़्यादा खास चीज़ थी वो थी इनके शोल्डर्स, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा डोमिनेट करने की बार बार कोशिश कर रहे थे कॉम्पिटिशन को। कियोन से ज़्यादा अच्छे शोल्डर्स और कियोन से क्या शॉन क्लेरिडा के सबसे बेस्ट शोल्डर्स है, राउंड डेल्ट्स और थ्री डी बॉडी उनकी उनके आर्म्स की वजह से दिखती है। यहाँ पर सबसे पहले बात करूंगा मैं फर्स्ट कॉल आउट में कौन कौन आया। तो फर्स्ट कॉल आउट में दोस्तों कुल मिला के छः एथलीट आ गए थे, Keone, Shaun Clarida, Kerith, Angel Calderon, Ahmad Ashkanani, Ola Krivi. तो यही टॉप सिक्स रहने वाले थे। प्रिडिक्शन में भी यही था, मतलब बहुत ही ईजी ईजी सब कुछ चल रहा था, पता था कि यही लोग हैं जो टॉप कंटेंडर्स हैं। तो इसके अंदर में जो फर्स्ट कॉल आउट था वो जब ख़त्म हुआ ना तो क्लियर दिख रहा था कि जजेस शॉन क्लेरिडा और कियोन पियर्सन को सेंटर में रख करके चल रहे हैं। इन दोनों को बार बार स्विच करा रहे थे और बाकी सब एथलीट्स को कोने में ही इन्होंने खड़ा कर रखा था। मतलब एक भी बार ऐसा नहीं हुआ कि कोई भी एथलीट जो मान लो कैरित बाजो या फिर एंजल कैल्ड्रॉन में से हो, वो सेंटर स्टेज पे बिल्कुल बीच के उस चौकोर बक्से पे आके खड़ा हो गया हो। इसीलिए यहाँ पर क्लियर था कि या तो कियोन बनेंगे या फिर शॉन क्लेरिडा यहाँ पर आज चैंपियन बनेंगे। तो PREJUDGING इसी चीज़ के साथ में आगे बढ़ती चली गई। उसके बाद में इन्होंने सेकंड कॉल आउट लिया इन एथलीट्स का, जो मेन एथलीट्स थे, और उसके अंदर इन्होंने चार एथलीट्स को सेलेक्ट किया। यहाँ पर इन्होंने एंजल कैल्ड्रॉन को ले लिया, फिर शॉन क्लेरिडा, कियोन पियर्सन, कैरित बाजो। यही एक्सपेक्टेड था कि यही टॉप फोर में आने वाले हैं। अगेन मैंने बोला था प्रिडिक्शन वीडियो में कि अगर कियोन पियर्सन आ जाते हैं ना अपनी तरफ से छिले हुए एकदम राउंड, तो उनका स्ट्रक्चर इतना अच्छा है कि वो यहाँ पर ईजिली एंजल कैल्ड्रॉन को खा जाएंगे।
और यही हुआ एंजल कैल्ड्रॉन को वैसे मैंने प्रिडिक्ट तो सेकंड पे किया था ये देख करके कि पिछले साल वो सेकंड आए थे, लेकिन मैंने बोला था कि कियोन पियर्सन सेकंड आ सकते हैं, क्योंकि उनकी फिजिक ऐसी है। और यहाँ पर अभी आसार ऐसे बन रहे हैं कि कियोन पियर्सन फ़र्स्ट भी आ सकते हैं। उनकी फिजिक इतना ज़्यादा एडवांटेज ले रही है बाकी सब एथलीट्स के ऊपर, because देखो उनका स्ट्रक्चर ऐसा है, वो जब वैक्यूम मार के शॉट मारते हैं ना तो सबसे ज़्यादा तगड़ी वी टेपर वो ही दिखाते हैं। इवन दो शॉन क्लैरिडा भी बहुत तगड़ी वी टेपर दिखा देते हैं बिना वैक्यूम मारे। अगर शॉन वैक्यूम मार लेंगे तो उनसे ज़्यादा स्मॉल वेस्ट किसी की है ही नहीं, because क्लैरिडा से नैरो स्ट्रक्चर किसी का भी नहीं है, तो उनकी वेस्ट भी तो नैरो होगी। लेकिन वो कभी वैक्यूम नहीं करते, स्टिल तब भी बहुत अच्छी वी टेपर दिखा देते हैं। क्लैरिडा के साथ इस कॉन्टेस्ट में प्रॉब्लम यही रही कि वो दिखाई दिए ओवरऑल थोड़े से वाटरी, और कॉन्टेस्ट एंड होते होते कियोन और शॉन दोनों के थोड़े से पसीने छूटने लग गए थे। जजेस ने बोला कि अपने आप को ड्राई करके आओ और थोड़ा सा रेस्ट लेकर के आओ। तो जब बिल्कुल इन चारों का कॉल आउट चल रहा था उस समय हमने देखा कैरित की फिजिक में काफ़ी अच्छी एक सेपरेशन वाले लेग्स और बहुत अच्छी एक ड्राई हार्ड फिजिक थी। तो कैरित बाजो वैसे ही दिखे जैसे उनको दिखना चाहिए था। कहीं ना कहीं एंजल कैल्ड्रॉन की फिजिक डाउन दिखाई दी पिछले साल से। पिछले साल सेकंड आने का रीज़न ये बहुत बड़ा था कि उनकी फिजिक बहुत फुल और उस वजह से हार्ड दिख रही थी। इस बार वो फुलनेस कहीं ना कहीं थोड़ी सी लैगिंग लगी, एक वो ड्राइनेस की थोड़ी सी कमी लगी। इस वजह से कियोन आ गए अपने स्ट्रक्चर और अपने इंप्रूवमेंट्स लेकर के जो उन्होंने पूरे इस साल में करे टू पॉइंट ओ कियोन ने, और यहाँ पर एंजल को कोने में खिसका गए। तो ये वाली चीज़ है, एंजल और कैरिथ इन दोनों के साथ यही प्रॉब्लम है कि इनका स्ट्रक्चर और मसल बैली उतनी अच्छी नहीं है जितनी अच्छी कियोन पियर्सन और शॉन क्लेरिडा की है। कियोन और शॉन इनके आगे काफ़ी ज़्यादा कंप्लीट बॉडी बिल्डर लगते हैं, काफ़ी अच्छे एक सिमेट्री और राउंडनेस दिखाते हैं हर जगह। तो ये दोनों इसीलिए कोने कोने में खड़े रह गए। हालांकि फिजिक्स दोनों की बहुत अच्छी थी, लेकिन कैरित बाजो अपनी तरफ से जितना अच्छा आ सकते थे उतने अच्छे आए, और स्टिल यहाँ पर कियोन उनसे ऊपर निकल गए because वो एक्सपेक्टेड ही था। तो यहाँ पर जैसे इन चारों का कॉल आउट हुआ ख़त्म, जजेस ने कियोन और शॉन को बोला दोनों जाओ अपने आप को थोड़ा सा ड्राई करके आओ। उसके बाद इन दोनों का एक फाइनल कॉल आउट हुआ जो लग रहा था कि भाई लेंगे ही लेंगे, because top two athletes को तो सेलेक्ट करते ही हैं। जब दरवाज़ा खुल जाता है और चैंपियन एक और एथलीट को अंदर आने देता है तो ऐसे में टॉप टू क्या टॉप थ्री कॉल आउट भी कई बार हो जाता है। तो यही हुआ, आखिर में कियोन और शॉन का एक कॉल आउट लिया गया। इनके सारे के सारे पोजेस करवाए जाते हैं, बार बार इनके पोजेस करवाए गए हैं ताकि क्लियर हो जाए कि इनमें से कौन जीत रहा है PREJUDGING। और जहाँ तक है अगर शॉन क्लैरिडा यहाँ पर PREJUDGING जीत रहे होंगे तो फाइनल्स भी वो जीत जाएंगे। तो जो PREJUDGING जीतता है ना, ज़्यादातर ऐसा देखा गया कि फाइनल्स भी वही जीतता है, ज़्यादातर ऐसा ही होता है। लेकिन बहुत ही क्लोज कंपटीशन लग रहा है यार इन दोनों के अंदर में। अब जजेस फाइनल में स्कोरिंग में ऐसा देते हैं कि हम लोग देखते हैं तो पता लगता है यार कहाँ क्लोज था। स्कोरिंग में तो ऐसे स्कोर्स दे देते हैं एकदम क्लियर, वन और टू के हिसाब से स्कोर देते हैं कि ये बॉडी बिल्डर वन था, ये टू था, इसके फाइव पॉइंट्स, उसके टेन पॉइंट्स, इतना ज़्यादा होता है। पर देख करके ऐसा लग रहा है कि इनके पॉइंट्स बहुत ही क्लोज होने वाले हैं।
क्लैरिडा के और कियॉन पियर्सन के। अभी तो ऐसा लग रहा है। बाकी इनमें से कोई भी विनर बन सकता है। जजेस की कॉल है। कियॉन पियर्सन की बॉडी में अपनी एक खूबसूरती है, बड़ी फुल बॉडी है, अच्छी वी टेपर, अच्छा स्ट्रक्चर। क्लैरिडा की बॉडी में उनके कंपैरेटिवली ज़्यादा हार्डनेस और ज़्यादा मसल मैच्योरिटी है। अब ऐसा हो सकता है कि फाइनल्स तक क्लैरिडा अपने आप को थोड़ा सा और वाटर अपनी बॉडी में से पुल कर लें और थोड़े से और ड्राई आ जाए, उस चीज़ का फ़ायदा इनको डेफिनेटली मिलेगा टाइटल जीतने में। आमतौर पे हम लोगों को नहीं, लेकिन इन बॉडी बिल्डर्स को पता लग जाता है कि ये क्या करके आए हैं, क्योंकि इनको स्कोरिंग बता दी जाती है अपने थर्ड सोर्सेज या सेकेंडरी सोर्सेज से <laughs> या कोई भी सोर्सेज हो, PREJUDGING की स्कोरिंग इनको पता लग जाती है। तो शॉन और क्योन जानते होंगे वो अभी कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, तो उस हिसाब से जहाँ तक इनके कोचेज इनके प्रोटोकॉल्स में बदलाव करवाएंगे, हेर फेर करवाएंगे। देखते हैं कौन टू ट्वेल्व चैंपियन बनता है। आपके हिसाब से किसको बनना चाहिए? मेरे हिसाब से अभी भी शॉन क्लेरिडा अच्छे लग रहे हैं काफ़ी ज़्यादा अपनी तरफ से, लेकिन उनके लिए कॉन्टेस्ट जीतना वन साइडेड हो सकता था। वो इतने अच्छे हैं अभी भी अपने डिवीजन में कि इस साल तो छोड़ो, इससे अगले साल भी वो टू ट्वेल्व पे अपनी लगातार पकड़ बनाए रख सकते हैं। बस उनको बड़ा साइज़ गेम वाला गेम नहीं और खेलना चाहिए। वो पहले ही अपने बॉडी के स्ट्रक्चर के हिसाब से बेहद मस्कुलर है, बेहद डेंस है। ऐसे एकदम बड़े होंगे 186, 190 पाउंड्स पे जाएंगे तो वो डेंसिटी लूज़ कर देंगे, तो वो मज़ा नहीं आ रहा फिजिक में। इवन अगर ये यहाँ से अगर सात आठ पाउंड्स और हल्के होते तो क्लियर कंपटीशन था, ये वन साइडेड, कोई टच ही नहीं कर सकता था। जजेस इतना ज़्यादा थोड़ी ना कोई कॉल आउट लेते हैं इन दोनों का, जितना बार बार कंपैरिजन करवाए जा रहे हैं, ये जजेस खुद कंफ्यूज चल रहे हैं। ये हुआ टू ट्वेल्व की इस PREJUDGING में। तो मेन यही था, शॉन और कियॉन के बीच में ये पूरा का पूरा शो है, दोनों को आपस में स्विच कराया जा रहा है, दोनों में से एक बनेगा विनर। पता लगेगा हमें कल सुबह, देखते हैं दोस्तों क्या होता है। फिलहाल आप अपनी प्रिडिक्शन या फिर आप अपने कमेंट ज़रूर करना, आपके हिसाब से कौन इस बार जीतना चाहिए टू ट्वेल्व, किसको एक खिताब मिलेगा। बस दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं डायरेक्टली कल। कल पूरा PREJUDGING डे होने वाला है मेंस ओपन बॉडी बिल्डिंग का। वैसे तो रात में साढ़े तीन बजे ही आने वाली जो रात है चार तारीख की PREJUDGING शुरू हो जाएगी, लेकिन मेंस ओपन मेरे हिसाब से सुबह सात या आठ बजे तक स्टार्ट होना चाहिए। तो जैसे ही वो होगा पूरा का पूरा मैं कवर करने वाला हूँ, वही दिन में पाँच वीडियोस के आसपास मैं लाने वाला हूँ, एक्सपेक्टेड है इतना। बाकी टू ट्वेल्व में तो आज की PREJUDGING यहीं पर ही रैप अप हम करते हैं। और यही थे SHAUN VS KEONE. अब क्या टाइटल जा सकता है यहाँ पर एक नए एथलीट को, कियॉन पियर्सन को, या शॉन क्लेरिडा बन जाएंगे थर्ड टाइम टू ट्वेल्व चैंपियन? लिखना नीचे कमेंट में। मिलते हैं दोस्तों अब कल ओलंपिया कवरेज के साथ में।